तो हम देखेंगे अगला topic heart wood and sap wood. तो देखिए वुड क्या होता है? वुड का मतलब होता है सेकेंडरी जाइलम। सेकेंडरी जाइलम को हम बुलाते हैं वुड। और वुड में भी, वुड में भी जो स्टेम में जो सेंटर वाला जो पोर्शन बनता है, सेंटर वाला पोर्शन, सेंटर वाले जो वुड होती है हार्ड होती है, इसके अंदर बहुत से एरोमेटिक कंपाउंड जैसे कि रेजिन, टैनिन, गम्स, आयल्स, ये सारे डिपॉजिट होते हैं, जिसकी वजह से ये जो वुड होती है बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाती है। तो वुड में जो सेंटर में जो वुड बनती है नॉर्मली उसको बोलते हैं हॉट वुड। तो ये हो गई हॉट वुड, हॉट वुड। और पेरिफेरल रीजन में जो वुड बनती है, मतलब किनारे की तरफ, इसको नाम देते हैं सैप वुड। तो किनारे वाला ये हो गया सैप वुड, सैप वुड। अगर हम बात करें सैप वुड होती है लाइट इन कलर, तो ये लाइट होती है, हल्के हल्के कलर की होती है, लाइट कलर। और ये होती है डार्क ब्राउन या डार्क इन कलर, तो ये होती है डार्क इन कलर। तो हार्डवुड में होता क्या है, हार्डवुड में ट्रैकिड जाइलम के अंदर जो ट्रैकिड और वेसल हैं, ट्रैकिड और वेसल, ट्रैकिड और वेसल के ल्यूमन में, ल्यूमन के अंदर बहुत से एरोमेटिक कंपाउंड जैसे कि tannin, tannin, resin, gums, oils और एरोमेटिक कंपाउंड, ये ल्यूमन के अंदर, जैसे ये वेसल हो गया, तो वेसल के ल्यूमन में या ट्रैकिड के ल्यूमन में ये सारी चीज़ें जमा हो जाएंगी। तो जमा होने मतलब कि ये वुड बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएंगे, हार्ड होना, हार्ड हो जाएंगी। साथ ही साथ ऐसे वुड के ऊपर माइक्रोब्स का अटैक आसानी से नहीं होता, मतलब ये वाली वुड ज़्यादा ड्यूरेबल होती हैं, ज़्यादा ड्यूरेबल मतलब ज़्यादा चलती हैं, फर्नीचर के लिए हम इसी को यूज़ करना पसंद करते हैं। तो हॉट वुड को एक और नाम देते हैं ड्यूरामेन, ड्यूरामेन।
ड्यूरामिन का मतलब ये वुड ड्यूरेबल होती हैं, जो कि लंबे टाइम तक रहती हैं। रीज़न क्या होगा? रीज़न ये होगा कि ऐसे वुड के, ऐसे वुड के ट्रैकिड और वेसल के अंदर टैनिन, रेजिन, गम्स, आयस, ये सारी चीज़ें चीज़ें अच्छे से जमा हो जाती हैं। जमा होने की वजह से ऐसे वुड के ऊपर माइक्रोब्स का attack, microbes do not attack. Microbes ऐसे वुड के ऊपर, जब दीमक हो गया, कोई भी फंगस हो गया, ऐसे वुड पर आसानी से अटैक नहीं कर सकते ना, क्योंकि ये सारी चीज़ें डाइजेस्टेबल नहीं होती, इसको मतलब वो डाइजेस्ट करना, डाइजेस्ट नहीं कर पाएँगे। इसलिए ऐसे वुड जो है लंबे टाइम तक चलती है। ऐसे वुड को हम फर्नीचर में यूज़ करते हैं, है ना। सैप वुड जो होती है लाइट कलर की वो होती है। लाइट कलर का मतलब कि इनमें ये सारी चीज़ें जमा नहीं हो पाती हैं, तो ये देखने में लाइट कलर की होती है। एक और बात, जो सैप वुड होती है, सैप वुड ये वाटर का, वाटर का कंडक्शन यही करती है sap wood. Heart wood water का ये वाटर कंडक्शन, मतलब ये कंडक्शन वाला काम नहीं करते हैं, इनसे कंडक्शन नहीं होता। तो कंडक्शन किससे होता है? सैप वुड से होता है, समझ रहे हो? तो ये हो गया heart wood and sap wood. तो ऐसे बोल सकते हो, हार्ट वुड का मतलब सेंटर में पाए जाने वुड, पाए जाने वाली वुड जो कि डार्क कलर में होती है, इनके अंदर ल्यूमन के अंदर टैनिन, रेजिन ये सारी चीज़ें जमा होती हैं, इसकी वजह से इनके ऊपर <clears throat> माइक्रोस्कोपिक नहीं होता। हार्ट वुड का दूसरा नाम होता है ड्यूरामेन, है ना। सैप वुड, सैप वुड कैसे होती है? लाइट कलर की होती है, इनके अंदर ये सारी चीज़ें जमा नहीं होती हैं, ज़्यादा बहुत कम होती हैं और वाटर का कंडक्शन नहीं करती हैं। वो सैप वुड का एक दूसरा नाम भी होता है एल्बर्नम। तो सैप वुड का ये दूसरा नाम है एल्बर्नम। तो ये हो गया heart wood and sap wood. उसके बाद हम एक ना बात कर लेते हैं कि बार क्या होता है। हाँ, तो चलिए बार के बारे में अगली वीडियो में बात कर लेंगे, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, हार्टवुड, सैपवुड, सैपवुड किनारे वाले, हार्टवुड सेंटर वाले, ओके। हार्टवुड में एक चीज बताना रह गया था। हार्टवुड में एक नाम आता टाइलोज। एग्जाम में ये कभी कभी पूछा गया टाइलोज क्या होता है। टाइलोज बोलते हैं या इसे बोलते हैं टाइलोसिस बोलते हैं। देखो ये क्या है टाइलोज, कि हार्टवुड के अंदर हमने देखा था कि लिग्निन, टैनिन, रेजिन ये सारी चीज़ें ल्यूमन के अंदर जमा हो जाती हैं। तो देखिए क्या होगा कि हार्टवुड के अंदर जो वेसल होगी, ट्रैकिड और वेसल, तो जैसे अगर हम वेसल बना दें ऐसा, देखो टाइलोज का मतलब क्या हो जाएगा इसके अंदर डायग्राम तो देखो, जैसे वेसल हो गया, वेसल, वेसल। वेसल के बगल में ये जाइलम पैरेन्काइमा, तो ये हो गया जाइलम पैरेन्काइमा। तो होता क्या है कि पैरेन्काइमा की जो सेल्स होती हैं ये वेसल के या ट्रैकिड के ल्यूमन को ब्लॉक कर देती हैं। तो देखिए ब्लॉक कैसे करेंगे, ऐसे कुछ ब्लॉक करेंगे कि देखो ये वाला सेल है जाइलम पैरेन्काइमा और ये वाला हमने बनाया है वेसल, जाइलम वेसल। ऐसे आप ट्रैकिड, ट्रैकिड के अंदर भी सेम चीज़ें आप ले सकते हैं। तो क्या होगा देखिए कि वेसल के अंदर जो जाइलम पैरेन्काइमा होता है ऐसे ये बलून लाइक स्ट्रक्चर के तरीके से ऐसे आकर के फूल जाएगा, ऐसे ऐसे बलून लाइक स्ट्रक्चर की तरह यहाँ पे आकर के पूरा पूरे ल्यूमन को ब्लॉक कर देगा। ऐसे बलून लाइक स्ट्रक्चर बना करके पूरे ये ल्यूमन को ब्लॉक कर देगा। जो बलून लाइक स्ट्रक्चर जो बनता है ल्यूमन को ब्लॉक करने के लिए, इसी को नाम देते हैं टाइलोज। इसे बोलते हैं टाइलोज बोलते हैं, या इसी को नाम देते हैं दूसरा नाम, समझ गए ना, टाइलोज, या इसे बोलते हैं टाइलोसिस, टाइलोसिस। तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा चीजें थी उसको आप याद रखिएगा। तो टाइलोज किससे बनता है? टाइलोज बनता है जाइलम पैरेन्काइमा से। करता क्या है ये tylose block the, block the lumen of vessel और ट्रैकिड। तो बनता किससे है? ये बनता है फॉर्म बाय जाइलम पैरेन्काइमा। तो होता क्या है, ये सिंपली एक पैरेन्काइमा से बनता है balloon like structure inside lumen of vessel और ट्रैकिड, ठीक है ना। तो ये याद रखिएगा जाइलम पैरेन्काइमा से बनता है, टाइलोज बनता है, ओके।